हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों हम लोग आज जानेंगे कि एन के थ्रू ई आई अकाउंट कैसे open करते हैं, क्या प्रोसेस है, क्या स्टेप्स हैं, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। दोस्तों ई आई का मतलब यहाँ पर e insurance account ओपनिंग है, जो कि आप अगर पॉलिसी लेते हैं या रिन्यूअल कराते हैं तो आपको ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पर डालना है N S D L E I login और उसके बाद दोस्तों e insurance account ओपनिंग वाले ऑप्शन पर जस्ट टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको दोस्तों कुछ इस तरह से न्यू विंडो open करेगी, जिसमें कि आप यहाँ पर देख सकते हैं forget login ID and login password, और यहाँ पे आप ई आई अकाउंट प्रोसेसेस के बारे में यहाँ पर डिटेल दे सकते हैं, proof of identity, proof of address, proof of date of birth and also a some useful information जो है आपको यहाँ पर मिल। तो सिंपल दोस्तों आपको E I holder account holder login वाले ऑप्शन पर जस्ट टिक कर देना है। टिक करने पर आपकी जो है वो एक न्यू विंडो खुल जाएगी। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पर सिलेक्ट लॉगिन डिटेल्स, क्योंकि पहले से अगर आपका ई I L account है तो आप यहाँ पर इजीली जो है वो लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन अगर ई आई अकाउंट नहीं है तो आपको सिंपल नीचे की ओर जाना है और यहाँ पे ऑप्शन लिखा है रजिस्टर हेयर, तो आपको सिंपल रजिस्टर हेयर पर टिक कर देना है। रजिस्टर हेयर करने पर करने पर आपको यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है, जिसमें आप यहाँ पर दे सकते हो कि स्टेप्स दिए हैं कि किन स्टेप्स के थ्रू जो है हम ई आई अकाउंट जो है open कर सकते हैं। तो आप आपको यहाँ पर जस्ट क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक न्यू विंडो open खुल जाएगी, जहाँ पर जो भी डिटेल्स है वो आपको यहाँ पर मेंशन हो जाएगी कि क्या-क्या प्रोसेस है, क्या-क्या स्टेप्स है आपको जो गुजरना पड़ेगा। तो दोस्तों सिंपल इसके बाद आपको क्या करना है, तो सिंपल दोस्तों उसके बाद आपको एक्टिवेट ई आई अकाउंट वाले ऑप्शन पर टिक कर देना है। जैसे आप टिक करेंगे तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें आपका आएगा option select option to complete the K Y C. यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है Aadhaar X M L based K Y C का, scan Aadhaar Q R code, और दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है डिजी लॉकर बेस्ड। तो इस तीनों ऑप्शंस में आप कोई भी ऑप्शन जो है वो चूज़ कर सकते हैं। जनरली जो है Aadhaar X M L based file K Y C जो है यहाँ पर आपको जनरली ओपन एक्टिव दिखाएगा। तो दोस्तों आपको इस पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है download X M L from U I D website. इसमें आपको क्या करना है, सिंपल आपको डाउनलोड एक्स एम एल वाली वेबसाइट यानी आधार की वेबसाइट पर जाके वो डाउनलोड एक्स एम एल फाइल जो है वो डाउनलोड करनी है और सिंपल अपलोड कर देनी है। बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है। आपको आधार की वेबसाइट पर ये लेके जाएगा और उस आधार की वेबसाइट पर आपको अपना लॉगिन करना है और लॉगिन करने करने के बाद आपको वहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा जो कि मैं आपको बताऊँगा, और उसके थ्रू जो है आप इजीली यहाँ पर जो फाइल आप डाउनलोड करेंगे जिप फाइल आपको मिलेगी और उस जिप फाइल को जो है आपको सिंपल पूरा जो है वो एज इट इज़ जो है वो डाउनलोड जो होगा उसको आपको एज इट इज़ जो है वो आपका चूज़ फाइल वाले ऑप्शंस पर टिक कर देना है और यहाँ पर आपको 4 डिजिट का पास कोड जो है वो बना देना है।
पासकोड जो होगा वो फोर डिजिट का बनाने के बाद आपको सिंपल प्रोसीड वाले ऑप्शंस पर टिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों आपको हम डाउनलोड एक्सएमएल फाइल का ऑप्शन के बारे में बताते हैं। तो सिंपल आपको डाउनलोड एक्सएमएल फाइल ऑप्शन पर टिक कर देना है, जो कि आपको my Aadhaar dot U I D G Y U I D A I G O V dot in के ऑप्शंस पर लेके जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों जब आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपल लॉगिन करना है, जो कि ओटीपी। तो दोस्तों मैंने ओटीपी बेस्ड जो है वो लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है download Aadhaar card, order Aadhaar PVC, birth and place date option, bank link state generate virtual ID, lock and unlock authentication. आपको दोस्तों सिंपल जो है आपको जो एक्सएमएल फाइल की बात यहाँ पे की जाए तो आपको सिंपल ऑफलाइन ई के वाई सी वाले ऑप्शंस पर टिक करना है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा ऑफलाइन ई के वाई सी वाले ऑप्शंस पर आपको जस्ट टिक करना है। टिक करने के बाद जो है आपको जो फाइल है वो आपकी जिप फाइल, जो आपकी एक्सएमएल जिप फाइल है वो आपको मिल जाएगी। और उसके बाद आपको सिंपल तो दोस्तों उसको आपको एज it is जो भी आपकी फ़ाइल है जो आपको मिलेगी फ़ाइल डाउनलोड करने के बाद वो सिंपली जो है आपको चूज़ फाइल करके ऑप्शंस करके इसको जो है वो अपलोड कर देना है। इसमें कोई कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। जो भी आप आधार से डाउनलोड करेंगे वो सिंपल एज it is जो है आपको चूज़ फाइल करके अपलोड कर देना है। और उसमें उस समय आपको यहाँ पर पासकोड आपको एंटर करना होगा, जो कि आप फोर डिजिट का पासकोड बना सकते हैं और वही पासकोड जो है आपको सिंपल यहाँ पर एंटर करना है। एंटर करने के बाद दोस्तों आपका जो है प्रोसीड के ऑप्शंस पर टिक करना है। और दोस्तों प्रोसीड के ऑप्शन करने के बाद फाइनली जो है आपका जो है वो EIA account जो है आपका वो बन जाएगा। और EIA account जैसे ही बनेगा आप उस पर आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिस ऑप्शंस के थ्रू अपना जो भी इंश्योरेंस पॉलिसीज़ है उसको आप वहाँ पर फर्दर अपडेट कर सकते हैं।